नमस्कार, मैं हूँ हेमेंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं एमपी राउंडअप। Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री और मध्य प्रदेश Congress के पूर्व अध्यक्ष Kamal Nath ने कहा है कि कोई भी नेता किसी भी दल में जा सकता है। उन्होंने खुद के भारतीय जनता पार्टी में जाने के सवाल पर उसे कोरी अफवाह बताया है। हालाँकि उन्होंने कोई भी नेता किसी भी दल में जा सकता है, ये बात आचार्य प्रमोद कृष्णम के भारतीय जनता पार्टी के अंदर जाने की संभावना के सवाल पर कहा है, लेकिन इसके जो है अलग-अलग मायने लगाए जा रहे हैं, अलग-अलग तरीके से इसको इंटरप्रेट उनके जवाब को किया जा रहा है। Kamal Nath अब मध्य प्रदेश Congress के अध्यक्ष नहीं है, वो अब सिर्फ एक छिंदवाड़ा से विधायक हैं और एक जमाने में श्रीमती इंदिरा गांधी के तीसरा बेटा कहलाए जाने वाले Kamal Nath अब जो है इतना बड़ा राजनीतिक कद होने के बावजूद भी उनके पास कोई काम नहीं है। तो सवाल यही है कि जो जवाब Kamal Nath ने आचार्य प्रमोद कृष्णम के खुद के ऊपर भी बात उनकी वो लागू होती है या नहीं होती है। और बात करने के लिए हमारे साथ इस समय मौजूद हैं senior journalist mister Arun Dixit sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, बड़े दिनों से अफवाहें चल रही हैं या इस तरह की बातें चल रही हैं जिसको रूमर उन्होंने पहली बार Kamal Nath ने कहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं, तो उसको उन्होंने ये अफवाह कहा, कोरी अफवाह कहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी में जाएंगे।
पिछले 15-20 दिन से लगातार ये अफवाहें चल रही हैं कि Kamal Nath चले गए। पिछली बार तो 21 जनवरी की डेट भी दे दी थी, राम मंदिर के प्रतिष्ठापन से पहले एक दिन पहले चले जाएंगे। उसके बाद अभी पिछले दिनों मुझे ऐसा लगता है कि BJP में एक गुट है, दोनों ये चीजें चला रहे हैं। BJP का गुट इसलिए चला रहा है कि देखो Congress टूट रही है और Kamal Nath और उनके बेटे ने साढ़े चार करोड़ राम नाम लिखवाए, वो भेजे जा रहे हैं, इसका भी प्रचार हुआ। हनुमान मंदिर उन्होंने बनवाया ही है। आज भी एक फोटो वायरल किया है BJP के एक, एक प्रवक्ता ने जिसमें वो किसी मंदिर में है। तो ये एक लगातार माहौल बनाया जा रहा है। जहां तक Kamal Nath ने कहा, देखिए ये बात तो पक्की है कि राजनीति में कभी भी कुछ भी हो सकता है।
जी,
जो कदम नीतीश कुमार ने उठाया है उसके बाद मैं चवालीस साल की जर्नलिज्म के बाद ये, ये प्रेडिक्ट करने की स्थिति में नहीं हूं कि ये होगा कि नहीं होगा, कुछ भी हो सकता है।
नहीं होगा, कुछ भी हो सकता है।
और यही बात Kamal Nath ने भी कही है। तो अब आप इसका बिटवीन the lines अगर पढ़ें तो आचार्य प्रमोद कृष्णम मिलने चले गए नरेंद्र मोदी को, उन्होंने अपने कल की धाम में उन्हें आने का निमंत्रण दिया और वो जा भी रहे हैं और वो बहुत दिन से लगातार सवाल उठा रहे थे, तो वो अपनी जगह है, लेकिन उनके बड़े अच्छे संबंध भी रहे हैं Kamal Nath से।
निमंत्रण दिया।
पर आज सबसे बड़ी बात यह है कि आप ये नहीं कह सकते कि Kamal Nath कल रहेंगे कि नहीं रहेंगे, जाएंगे कि नहीं जाएंगे, क्योंकि जो नीतीश कुमार ने उदाहरण सेट किया है उसके बाद, क्योंकि नीतीश कुमार के सामने कोई समस्या नहीं थी और चीफ मिनिस्टरशिप को कोई खतरा नहीं था, तो यहां तो Kamal Nath जी का बड़ा कद रहा है।
जी।
इंदिरा गांधी के तीसरे बेटे थे, 1980 में पहली बार विधायक सांसद बने थे, उसके बाद एक बार थोड़े समय के लिए हारे, लगातार लोकसभा में रहे, इसके बाद जब यहां आए तो विधानसभा में हैं। आज पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व केंद्रीय मंत्री, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और एक बड़े उद्योगपति तो वहां ही हैं।
हाँ,
तो अब सवाल यह है कि क्या Kamal Nath सिर्फ विधायक बनकर अगले पांच साल रहेंगे?
चलो सर, मेरा अगला सवाल यही है कि इतना जिसका राजनीतिक कद हो, जिस व्यक्ति का इतना अनुभव जिसका हो, और आ, क्या Congress पार्टी उनका सही उपयोग अभी वर्तमान समय में कर रही है, या उनके लिए मतलब जिस तरीके से उनको Congress पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पद से हटाया गया, क्या वो उनके लिए आने वाले दिनों के लिए सिग्नल था कि आगे उनके लिए Congress पार्टी के अंदर क्या काम मिलेगा?
देखिए, ये जो आपने बड़ा वाजिब सवाल है, इसमें कोई शक नहीं है कि चुनाव की, विधानसभा चुनाव में हार के बाद जिस तरह की अफवाहें चली, जो जो चीजें आई, जिस तरह के आरोप लगे विद इन द पार्टी, और जैसा कदम केंद्रीय नेतृत्व ने आपाधापी में उठाया, एक सम्मानजनक तरीका यह होता कि Kamal Nath पब्लिकली ये कहते कि हार की जिम्मेदारी लेते हुए मैं अध्यक्ष पद छोड़ रहा हूं, और हमेशा ऐसा हुआ है।
जी। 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 जी।
हालांकि वो भंवर जितेंद्र सिंह बाद में आके और उन्होंने सफाई दी कि उनने पहले दे दिया था, नहीं, जो हमारी जानकारी है वो ये है कि केंद्रीय नेतृत्व ने जो फैसला लिया उसको केंद्रीय नेतृत्व कौन है?
वो Kamal Nath उन उससे खुश नहीं थे।
नहीं नहीं, Kamal Nath नहीं, उन्होंने वो Kamal Nath से खुश नहीं थे और कई चीजें खुद राहुल गांधी उठा चुके थे। तो जिस तरह से उनसे अध्यक्ष पद लिया गया वो बहुत Kamal Nath जैसे नेता के लिए बहुत अपमानजनक और जिसको कहें कि मतलब एम्बेरसिंग है।
जी। जी।
और उसके बाद ये चीजें चली हैं, जो कुछ चर्चा हुई है, जो कुछ चल रहा है, इसकी मुख्य वजह यह है कि हमको लगता है कि केंद्रीय नेतृत्व जो है वो चाहे Kamal Nath हो चाहे दिग्विजय सिंह हो। अब एक चीज और आप देखिए, दिग्विजय सिंह ने पिछले दिनों ईवीएम पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की भोपाल में, जबकि ईवीएम केंद्रीय मुद्दा है, केंद्रीय नेतृत्व सारे दल उठा रहे हैं, तो भोपाल आके इसका मतलब यह है कि दिल्ली में BJP Congress का जो नेतृत्व है, जो लीडरशिप है, या सीधे सीधे कहें कि राहुल गांधी, अब इन लोगों को पसंद नहीं कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
खबर यह है कि राहुल गांधी किसी से मिलते नहीं, अभी यात्रा चल रही है, लेकिन वो वो कोशिश ये कर रहे हैं कि सारे वरिष्ठ नेताओं को किनारे करके एक नई Congress खड़ी की जाए। अब वो अपने इस जीवन में कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आधी उम्र जो हिंदुस्तान के हिसाब से 54 के आसपास उनकी उम्र है, और अब जिस तरह के फैसले ले रहे हैं, सामने कौन है? सामने एक पूरी बड़ी फौज जिसका नेतृत्व नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, वो नरेंद्र मोदी जो किसी भी लेवल तक जाते हैं।
अच्छा अच्छा तो सर Kamal Nath की अगर हम बात करें कि Kamal Nath जो हैं, मतलब उनको जिस तरीके से हटाया गया, आपने कहा कि उनके लिए एम्बेरसिंग था, शोभनीय नहीं था Congress पार्टी के अंदर, तो जो ये अटकलें लगाई जा रही हैं, हालांकि उन्होंने कहा है कि ये कोरी अफवाह है, इसमें कोई दम नहीं है, लेकिन आचार्य प्रमोद कृष्णन के संदर्भ में उन्होंने जब कहा कि कोई भी व्यक्ति कहीं भी जा सकता है, तो उनके जो इंटरप्रिटेशन इसका हो रहा है कि वो हो सकता है खुद की भी बात करें। मेरा सवाल ये है कि अगर वो आ, किस भी दल में रहें, अगर Congress में रहते हैं तो उनका आप फ्यूचर क्या देख रहे हैं Congress के अंदर, क्या पॉलिटिक्स होगी उनकी, और अगर भारतीय जनता पार्टी में जैसे कि बातें चल रही हैं वहां जाते हैं तो वहां क्या पॉलिटिकल फ्यूचर उनका हो सकता है?
देखिए, मुझे अब ऐसा लगता है हेमंत जी कि Congress में Kamal Nath के लिए कोई फ्यूचर नहीं है, क्योंकि Congress जिस तरह से Congress के नेतृत्व ने फैसला किया, और मुझे मैं तो साफ कहता हूं कि जिस तरह से बिना सोचे समझे मध्य प्रदेश में जो नए चेहरे आए, क्योंकि वो Congress का हित नहीं सोचा गया है।
नहीं बचा है,
Congress जितनी कमजोर हो रही है, आज मैं कहता हूं 89 में नारायण दत्त तिवारी के जाने के बाद जिस तरह Congress की हालत उत्तर प्रदेश में हुई, आज दो विधायक नहीं है, वही स्थिति मध्य प्रदेश में बनती नजर आ रही है, क्योंकि अदूरदर्शी फैसला बिना सोचे समझे आप कोई भी चीज इंप्लीमेंट करोगे तो आप प्रोस एंड कॉन्स तो देखो, उसका क्या उससे फायदा होने वाला है। सिर्फ आपको ये ये करना है कि आपको एक जात का बनाना है, कोई नहीं।
मतलब कोई कोई फ्यूचर Kamal Nath का नहीं आप देख रहे कब।
Kamal Nath का फ्यूचर तो राहुल गांधी ने दरवाजा उनके लिए बंद कर दिया है।
और भारतीय जनता पार्टी में क्या पॉलिटिकल फ्यूचर देखते हैं आप?
मुझे नहीं लगता कि अब, क्योंकि वहां तो पहले ही मार्गदर्शक मंडल और नरेंद्र मोदी से चार साल बड़े हैं, तो वहां और ऐसा करेंगे भी नहीं।
जी जी
ये हो सकता है कि वो अपने बेटे के भविष्य के लिए कोई समझौता करें, लेकिन खुद उनके लिए BJP और Congress में अब इतने बड़े कद के बाद कुछ बहुत कुछ स्कोप नहीं बचा है।
सर, मेरा फाइनल सवाल है, और ये दोनों Congress और भारतीय जनता पार्टी दोनों से जोड़कर है कि अगर Kamal Nath Congress पार्टी में रुकते हैं तो खुद के लिए या उनकी पॉलिटिक्स के लिए, उनके परिवार के लिए ऐसा क्या चीज है जो Congress पार्टी उनको ऑफर कर सकती है जिसके लिए वो रुके रहे हैं Congress पार्टी में? और यदि भारतीय जनता पार्टी में जाते तो ऐसी क्या चीज है जो भारतीय जनता पार्टी उनको ऑफर कर सकती है, जो अट्रैक्ट कर सकती है, जिससे वो Congress छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं?
देखिए, Congress के पास अब कुछ बचा नहीं। Congress को होना तो ये चाहिए था, जब खड़गे का चुनाव अध्यक्ष के लिए हुआ तो Kamal Nath हर तरह से हर तरह से सक्षम थे, लेकिन चूंकि वो दिखाना था कि उनको एक दलित नेता को Congress का अध्यक्ष बनाना है, तो जब Congress जो है अब उस ट्रैप में फंसी है जो नरेंद्र मोदी ने बिछाया है, उस जाल में फंसी है कि ये ओबीसी, एसटी, एससी, जनरल, इस क्लास के खेल में ये नेता नहीं देख रही है कौन काम कर पाएगा, ये Congress का नेतृत्व नहीं देख रहा है, वो जात देख रहे हैं। Madhya प्रदेश में यही हुआ है। तो Kamal Nath जी के लिए अब अगर राहुल गांधी, देखिए खड़गे के बाद कौन आएगा अभी नहीं कह सकते, लेकिन ये तय है कि राहुल, प्रियंका, सोनिया जी भी अब किनारे हैं, इनके आगे Congress अभी दिख नहीं रही है।
जी।
और यही वजह है कि ग्रुप 23 बना था, राहुल की वजह से बना था। तो मुझे ऐसा लगता है, मेरा मानना है, हो सकता है मैं गलत हूं, कि Kamal Nath के लिए अब Congress में सौभाग्यवश उन्हें बैठे रहे, घर में बैठे रहे।
और भारतीय जनता पार्टी?
भारतीय जनता पार्टी में बड़ा गेम है। भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ा क्रेडिट ये होगा कि इंदिरा गांधी के तीसरे बेटे को वो अपने साथ ले आए।
जी।
पद तो कुछ भी हो सकता है, कुछ भी दे सकते हैं, राज्यसभा भी खाली हो, राज्यसभा दे सकते हैं, गवर्नर बना सकते हैं, और भी बहुत कुछ है, क्योंकि Kamal Nath का व्यक्तित्व तो बिल्कुल अलग तरह का है।
राज्यसभा भी खाली हो रहे हैं।
पर अट्रैक्शन सिर्फ ये होगा कि कल को मोदी जी सीना ठक ठोक के कहेंगे कि देखो क्या हालत है, उनका तीसरा बेटा था, इतना इंपॉर्टेंट था। तो ये सबसे बड़ी चीज आज जो है, जो Kamal Nath जी के मुंह से निकला कि कोई कहीं जाने के लिए स्वतंत्र है, वो सिर्फ ये है कि जिस तरह उन्हें अपमानित किया गया है वो अपमान पचा नहीं पाए हैं।
तो Kamal Nath ने खुद के भारतीय जनता पार्टी में जाने के सवाल पर कहा है कि ये कोरी अफवाह है, लेकिन आचार्य प्रमोद कृष्णन को लेकर जो उन्होंने कहा है और ये कहा है कि कोई भी नेता किसी भी दल में जा सकता है, वो बात उनके ऊपर भी लागू निश्चित तौर पर हो सकती है। एमपी राउंडअप में आज सिर्फ इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।